दोस्तो जब कोई इंसान अपने जीवनकाल में कुछ ऐसे महानकारी करके चला जाता है कि उसके जाने के बाद भी उसकी किर्ती और महिमा लोग युगो युगो तक गाते हैं तो आज हम पुर्णिश्लोक अहिल्या भाई होलकर के उपर लिखी हुई एक ऐसी ही रश्ना का पाठ करेंगे जिसे लिखा है पुज्य पंडित श्रीधर चोबे जी ने और इस प्रभाती की रश्ना उन्होंने सन 1790 याने की मा साहेप के जीवनकाल के दोरान ही की थी धनिधन्य अहिल्या माई करी जिन इंदोर सुहाई रानी हुलकर वंश महेश्वर राई कलियुग माही किर्ती रैच्छाई महिमा जसु सके को गाई धनिधन्य अहिल्या माई थाके कवी तटतर नहीं पाई उपमा सकल रहिल जाई प्रजा को प्रतिपाल किन्हु पुत्रव असन वसन देत दान ना अगाई पट भूशन दुझ साधू पाई सपुचाई बांदे घाट मंदिरादी तिर्थन जाई काशय विश्वनाथ पतन सोम नाथ मंदिर फेरी बनवाई महिश्वर घाट लचीमन जुला छविवरनी नहीं जाई अन्न सत्र ठोर ठोर सुखदाई भै नहे नहोए अस उदार माई भरव गंगाजल अमल हरदवार से मंगाई कामरी शताविधी रामेश्वर पठाई पजय त्रिपुरारी सुभग वरदान पाई मुद्रा में नंदिकेश्वर बिल्व पत्र धराई सचिव गंगाधर करी घटि आई सेनप रागोबा मन माही घबराई लखिवेभव राव माधव पेशवा सकुचाई धर्म की द्वजा रही फहराई हिंदुपति राना भीम सींग पच्चताई माल दाम महित्ता चतुर मंत्री गमाई उनकी सेनने बड़ी हारी पाई कहु कहा लगी नप मोली मनी कहाई बनत चौबय श्री धर भै सदा सहाई अजर अमर तुम वंश होए प्रभुताई यावत चंदर दिवाकर गंग जल बहाई धनिधन्य अहिल्या माई द्रूव केशो अटल राज रहे प्रजा परिजन सुहाई धनिधन्य अहिल्या माई धनिधन्य अहिल्या माई